रावण विद्वान था जबकि हनुमान जी विद्यावान थे। एक रोचक कथा, विद्वान और विद्यावान में अंतर। विद्यावान गुणी अति चातुर, राम काज करीबे को आतुर। एक होता है विद्वान और एक विद्यावान, दोनों में आपस में बहुत अंतर है। इसे हम ऐसे समझ सकते हैं, रावण विद्वान है और हनुमान जी विद्यावान है। रावण के दस सिर हैं, चार वेद और छह शास्त्र दोनों मिलाकर दस हैं। इन्हीं को दस सिर कहा गया है। जिसके सिर में ये दसों भरे हो, वही दस शीश है। रावण वास्तव में विद्वान है, लेकिन विडंबना क्या है? सीता जी का हरण करके ले आया। कई बार विद्वान लोग अपनी विद्वता के कारण दूसरों को शांति से नहीं रहने देते। उनका अभिमान दूसरों की सीता रूपी शांति का हरण कर लेता है और हनुमान जी उन्हीं खोई हुई सीता रूपी शांति को वापस भगवान से मिला देते हैं। हनुमान जी ने कहा, विनती करूं जोरी कर रावण, सुनहु मान तजी मोर सिखावन। हनुमान जी ने हाथ जोड़कर कहा कि मैं विनती करता हूँ, तो क्या हनुमान जी में बल नहीं है? नहीं, ऐसी बात नहीं है। विनती दोनों करते हैं, जो भय से भरा हो या भाव से भरा हो। रावण ने कहा कि तुम क्या, यहाँ देखो कितने लोग हाथ जोड़कर मेरे सामने खड़े हैं। कर जोरे सुर दिसिप विनीता, भरिकुटी विलोकत सकल सभीता। यही विद्वान और विद्यावान में अंतर है। हनुमान जी गए रावण को समझाने। यही विद्वान और विद्यावान का मिलन है। रावण के दरबार में देवता और दिग्पाल भय से हाथ जोड़े खड़े हैं और भरिकुटी की ओर देख रहे हैं, परंतु हनुमान जी भय से हाथ जोड़कर नहीं खड़े हैं। रावण ने कहा भी, कीधो श्रवण सुनाही नहीं मोही, देखो अति असंख सत तो ही। रावण ने कहा, तुमने मेरे बारे में सुना नहीं है? तू बहुत निडर दिखता है। हनुमान जी बोले, क्या ये जरूरी है कि तुम्हारे सामने जो आए वो डरता हुआ आए? रावण बोला, देख लो, यहाँ जितने देवता और अन्य खड़े हैं वे सब डरकर ही खड़े हैं। हनुमान जी बोले, उनके डर का कारण है, वे तुम्हारी भरिकुटी की ओर देख रहे हैं। भरिकुटी विलोकत सकल सभीता, परंतु मैं भगवान राम की भरिकुटी की ओर देखता हूँ। उनकी भरिकुटी कैसी है? बोले, भरिकुटी विलास सृष्टि ले होई, सपने हूँ संकट पर की सोई। जिनकी भरिकुटी टेढ़ी हो जाए तो प्रलय हो जाए और उनकी ओर देखने वाले पर स्वप्न में भी संकट नहीं आए। मैं उन श्रीराम जी की भरिकुटी की ओर देखता हूँ। रावण बोला, यह विचित्र बात है, जब राम जी की भरिकुटी की ओर देखते हो तो हमारे आगे हाथ क्यों जोड़ रहे हो? विनती करूं जोरी कर रावण। हनुमान जी बोले, ये तुम्हारा भ्रम है, हाथ तो मैं उन्हीं को जोड़ रहा हूँ। रावण बोला, वो यहाँ कहाँ है? हनुमान जी ने कहा कि यही समझाने आया हूँ। मेरे प्रभु राम जी ने कहा था, सो अनन्य जाके असीमति न टरी हनुमंत, मैं सेवक सचराचर रूप स्वामी भगवंत। भगवान ने कहा है कि सब में मुझको देखना, इसीलिए मैं तुम्हें नहीं तुझ में भी भगवान को ही देख।
इसलिए हनुमान जी कहते हैं देख रहा हूँ।
खाऊं फल प्रभु लागी भूखा, और सबके देह परम प्रिय स्वामी। हनुमान जी रावण को प्रभु और स्वामी कहते हैं और रावण मृत्यु निकट आई खल तो ही।
लागेसी अधम सिखावन मोही। रावण खल और अधम कहकर हनुमान जी को संबोधित करता है। यही विद्यावान का लक्षण है कि अपने को गाली देने वाले में भी जिसे भगवान दिखाई दे, वही विद्यावान है। विद्यावान का लक्षण है विद्या ददाति विनयम, विनयाति याति पात्रताम। पढ़ लिखकर जो विनम्र हो जाए वो विद्यावान, और जो पढ़ लिखकर अकड़ जाए वो विद्वान। तुलसीदास जी कहते हैं, बस ही जलद भूमि नियराए, जथा नवहिन वुद विद्या पाए। जैसे बादल जल से भरने पर नीचे आ जाते हैं, वैसे विचारवान व्यक्ति विद्या पाकर विनम्र हो जाते हैं। इसी प्रकार हनुमान जी हैं विनम्र और रावण है विद्वान। यहाँ प्रश्न उठता है कि विद्वान कौन है? इसके उत्तर में कहा गया है कि जिसकी दिमागी क्षमता तो बढ़ गई, परंतु दिल खराब हो, हृदय में अभिमान हो, वही विद्वान है। और अब प्रश्न है कि विद्यावान कौन है? उत्तर में कहा गया है कि जिसके हृदय में भगवान हो और जो दूसरों के हृदय में भी भगवान को बिठाने की बात करे, वही विद्यावान है। हनुमान जी ने कहा, रावण, और तो ठीक है, पर तुम्हारा दिल ठीक नहीं है। कैसे ठीक होगा? कहा कि रामचरण पंकज उर्धर हूँ, लंका अचल राज तुम करहूँ। अपने हृदय में राम जी को बिठा लो और फिर मजे से लंका में राज करो। यहाँ हनुमान जी रावण के हृदय में भगवान को बिठाने की बात करते हैं, इसलिए वे विद्यावान हैं। सीख, विद्वान ही नहीं बल्कि विद्यावान बनने का प्रयत्न करें। आप सभी को जय श्री राम, जय बजरंगबली।